शारुक खान, बॉलिवट का वो सितारा जिसने बॉलिवट पर सालों से राज ही किया है और अपने फैंस को अपनी बहतरीन फिल्मों से एंटर्टेन किया है शारुक के कुछ आइकॉनिक किरदार आज भी लोगों के दिल में हैं इनकी फिल्म है बॉक्स आफिस पर हमेशा सही आग उगलती आई है तो आईए शारुक के कुछ तमदार दस ब्लॉक बॉस्टर मूवीज पर हम आज इस वीडियो में नजर डालते हैं दोस्तो शाद आपको मालूम होगा कि दिल्वाले दुल्हनिया ले जाएंगे हिंदी सिनेमा में सबसे जादा हफ्तों तक चलने वाली फिल्म है जो आज भी मुंबाई के मराठा मंदर थेटर में दिखाई जाती है इस फिल्म को लेकर आज भी लोगों में वही पुराना उटसा देखने को मिलता है 1995 में ये फिल्म रिलीज हुई थी लेकिन तब से लेकर आज तक लोग इसके हर एक सीन को याद करते हैं इस फिल्म ने शारुक खान को एक नई बुलंदी दी और वो बॉलिवट में अपनी नई पहचान बना पाए फिल्म ने उस समय 58 करोड का बिजनिस किया था जिस हसाब से इसकी कामियाबी उस समय देखी गई थी अगर ये फिल्म आज के समय में रिलीज होती ही तो बड़े बड़े ब्लॉक बॉस्टर फिल्मों के कलेक्शन के रिकॉर्ड को भी तोड़ कर रख देती नमबर नाइन कुछ कुछ होता है 1998 में आई कुछ कुछ होता है फिल्म में शारुक खान ने राहूल का करदार निभाया था ये एक तरह की पारिवारिक मूवी थी जो उस समय की जबरदस्थ हिट मानी गई थी फिल्म में कुछ आइकॉनिक सीन्स मौजूद हैं इसके अलावा इस फिल्म की गाने भी उस समय काफी हिट हुए थे फिल्म के निर्देशक थे करंट जोहर और उनकी उस समय उम्रत काफी चोटी थी लेकिन इसके बावजूद भी उन्होंने सिर्फ 10 करोड में ही इस तरह की फिल्म को बना दी जिसने 90 करोड का कारोबार किया था दोस्तो इस फिल्म में शारुक खान और प्रितिक जिंडा की जोड़ी बेहत कमाल की रही थी फिल्म की सक्सेस में इन दोनों कलाकारों ने एक अहम भूमी का निभाई थी वीर जारा को आप शारुक खान की बेस्ट मूवी का दर्जा भी दे सकते हैं और उस समय इस फिल्म ने 97.6 करोड का बिजनिस किया था दोस्तों 2001 में आई कभी खुशी कभी गम मूवी अपने समय की एक ब्लॉक बस्टर मूवी रही थी जिसमें शारुक के करदार को सभी ने बहुत पसंद किया था इस फिल्म की पूरी कास्ट काफी भेतरीन थी और हर किसी ने अपने रोल को बाखो भी निभाया था इसलिए आज भी लोग इस फिल्म को याद करते हैं उस समय इस फिल्म ने पूरी दुनिया भर में 119 करोड की कमाई करी थी तो वहीं भारत में इस फिल्म का कलेक्शन 55.9 करोड का था शारुक खान की चन्नाई एक्सप्रेस फिल्म 2013 में रिलीज हुई थी जो की एक कॉमेडी फिल्म थी रोहिच शेटी द्वारा इस फिल्म को बनाया गया था और ये फिल्म लोगों को बहुत पसंद आई थी और इस फिल्म में शारुक और दिपिका की केमेस्ट्री अलग लेवल पर ही थी कमाई के मामले में भी इस फिल्म ने काफी रिकॉर्ड्स तोडए और अपने टाइम की एक ब्लॉग बस्टर मूवी साबित हुई दोस्तो इस फिल्म का वर्ल्ड रिकॉर्ड कलेक्शन 422 करोड का रहा था शारुक खान की हैपी नूँँएर मूवी 2014 में रिलीज हुई थी और ये फिल्म भी एक कॉमेडी फिल्म थी इस फिल्म में शारुक और दिपिका एक बार फिर से साथ नज़र आये थे उस समय हैपी नूँएर बॉलिवुड की सबसी हाइस्ट ओपनिंग मूवी थी और इसका वर्ल्ड वाइट कलेक्शन लगभग 408 करोड का था और भारतिय बॉक्स आफिस पर इस फिल्म ने 205 करोड की कमाई करी थी दोस्तों दिल्वाले शारुक खान की वो मूवी है जिसे लोगों ने काफी पसंद किया और इस फिल्म के जरिये काफी समय बाद स्क्रीन पर शारुक खान के साथ काजोल भी नज़र आई थी इन दोनों की जोड़ी ने फिल्म को हिट बना दिया था इस फिल्म का वर्ल्ड वाइट कलेक्शन 34.85 करोड था तो वहीं फिल्म ने इंडिन बॉक्स आफिस पर 148 करोड की कमाई करी थी दोस्तों शारुक खान की रईस एक क्राइम ड्रामा फिल्म थी जिसमें शारुक खान ने एक शराब तसकर का करदार निबाया था जो की दर्शकों को खूब पसंद आया था उस समय रईस ने 304 करोड की कमाई करी थी जिससे ये उस समय 2017 की सबसे अधिक कमाई करने वाली बॉलिवर्ड फिल्म मनी थी दोस्तों शारुक खान की पठान 2023 में रेलीज हुई थी काफी समय बाट शारुक खान की कोई फिल्म बॉक्स आफिस पर कमबाक कर रही थी लोगों को इस फिल्म का बेसबरी से इंतजार था और जब इंतजार की घड़ी खत्न हुई तो लोगों ने फिल्म को काफी सराहा और और टाइम ब्लॉक बस्टर भी बना दिया पठान ने दुनिया भर में 1050.30 करोड की कमाई करी थी नमबर वन जवान 1149.32 करोड से अधिक कमाई के साथ ये 2023 की सबसे अधिक कमाई करने वाली भारतिय फिल्म है दूसरी सबसे ज़ाँ करने वाली हिंदी फिल्म और पाँचवी सबसेज़दा कमाई करने वाली भारतिय फिल्म बन कर ये उबरी है उन्हात तर्वे फिल्मफेर पुरसकार में फिल्म को सर्विष्षेष्ट फिल्म और सर्विष्षेष्ट निर्देशक सहिच 14 nominations प्राप्त हुए हैं शारुक खान के जबर्दस तभिनाय और फिल्म में इस्तमाल हुए यूनीक आक्शन सीक्वेंसिस के जबर्दस सीन्स ने परदे पर एक अलग ही प्रभाव डाला है। शायद इसलिए इन्हें King of Romance कहते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेर करके हमारे चानल पूछता है भारत को सब्सक्राइब कर लीजिए।